आज हम श्री मीरा बाई द्वारा रचित इस पद को कंप्लीट करेंगे। दोनों ही पद कंप्लीट करेंगे मोस्ट प्रोबेबली। Shri Mira ji का जन्म चौदह सौ अंठानवे कुड़की गांव मारवाड़ रियासत में हुआ। इनकी प्रमुख रचना मीरा पदावली और नरसी जी रो मोहरे मोहरो सन 1946 में इन्होंने अपने प्राण देह को त्यागा। ये श्री कृष्ण को माधुर्य भाव से अपना मानती है। माधुर्य मतलब पति स्वरूप में। इनका जन्म आपको बता दिया, तो इनका आप जन्म स्मरण रखना, क्या होता है, कब हुआ इनका जन्म, कहाँ हुआ, क्योंकि ये बहुत प्रमुख कवि भी है और एक बहुत बड़ी भक्त भी है, क्योंकि इन्होंने श्री कृष्ण को प्राप्त किया है। ठीक है, तो अब इनका पद आरंभ करते हैं। मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरों ना कोई, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई। ये कहती हैं कि मेरे तो गिरधर गोपाल, जो श्री श्याम सुंदर भगवान श्री कृष्ण भगवान है, वो मेरे हैं और कोई उनके अलावा उनका नहीं है। <clears throat> सिर्फ श्री कृष्ण भगवान ही उनके हैं। जाके सिर मुकुट, उनके सिर पे मोर का मुकुट है। कभी वो मोर का मुकुट धारण करते हैं, कभी वो स्वर्ण का मुकुट धारण करते हैं। तो उनके सिर पे जो मुकुट है वो, जिनके सिर पे मुकुट है, श्री मीरा जी कहती हैं कि जिनके सिर पे मुकुट है मेरो पति सोई, उनको वो अपना पति बताती है। कौन के सिर पे मुकुट है? श्री कृष्ण भगवान के ऊपर। छाड़ी दई कुल की कानी कहा करिए कोई, मतलब उनने कुल की जो रीति है ना, जैसे वो मारवाड़ में थी तो कुल में उनको वधू के लिए जो नियम होते हैं वो सब नियम उन्होंने छोड़ दिए। पल्लू करके रखना और आपका जो भी नियम थे, मतलब बाहर ना निकलना, जो भी आदि इत्यादि नियम थे, वो सब नियम इन्होंने छोड़ दिए और उन सब नियमों को छोड़ के ये संतों के बीच में जाके बैठने लग गई। संतन डिग बेटी बेटी लोक लाज खोई, मतलब जो सांसारिक लोक लाज है ना, लोग बोलेंगे कि ऐसा क्यों करा इन्होंने, ये तो मारवाड़ घर से है, ये तो राजपूत की यहाँ से है, क्योंकि ये एक राजपूत पत्नी भी है जिनके पति जो थे वो बाद में शांत हो गए थे, तो इन्होंने श्री कृष्ण भगवान की भक्ति को धारण कर लिया था। तो ये एक राजपूत पत्नी है और इन्होंने श्री कृष्ण भगवान की भक्ति को धारण कर लिया था अपने पति जब इनके शांत हो गए थे उसके पश्चात। इसके बाद वो बोलते हैं, असुवन जल सींची सींची प्रेम बेली बोई। आंसू से, मतलब श्री कृष्ण भगवान को अपने आंसुओं से स्मरण करा उन्होंने। जैसे जो भक्त रहते हैं वो आप देखना उनको, उनके आंसू, उनकी आंखों में आंसू भरे रहते हैं, मतलब वो भक्त श्री कृष्ण को, श्री उनके इष्ट को हमेशा स्मरण में रखते हैं। तो वो यही बोल रहे हैं कि आंसुवन आंसुवन जल सींची सींची प्रेम बेली बोई, मतलब जो प्रेम की जो बेल है, जिससे बेल, जो पेड़ की बेल होती है ना, ककड़ी की बेल इत्यादि बेल, तो ऐसे प्रेम की बेल उन्होंने आंसुओं से सींच सींच के बोई। अब तो, अब ता बेली फैली गई आनंद फल होई। अब क्या बोल रही है वो कि जैसे समय आने पर फल आ जाता है ना, वैसे अब फल आ रहा है उनकी प्रेम बेली में, क्योंकि अब उनको भगवत प्राप्ति हो रही है धीरे धीरे करके, इसलिए वो ऐसा कह रही है। दूध की मथनिया बड़े प्रेम से विलोई। जो दूध रहता है उसको हम मथोते हैं ना, ताकि उसमें से दही बन जाए, उसमें से माखन निकल जाए, उसमें से घी निकले। तो वही बोल रही है कि दूध की मथनिया बड़े प्रेम से विलोई। उन्होंने पहले बहुत तपस्या करी, उन्होंने बहुत तपस्या करी जिससे, जिसे उन्होंने बताया यहाँ पे दूध की मथनिया बड़े प्रेम से विलोई, दधी मती घृत काढ़ी लियो डारी दही छोई। छोई मतलब होता है छाछ, जो बच जाती है ना छाछ, तो उन्होंने क्या करा, दधी, दधी मतलब दही, मती घृत, घृत मतलब घी, उन्होंने घी और दही जो उनकी भक्ति को डिनोट कर रहा है यहाँ पे, तो जो भक्ति है वो उन्होंने धारण कर ली। और छाई, छाई जो है उन्होंने डारी दही छोई, छोई मतलब जिसे लोक लज्जा वो छोड़ दी उन्होंने छाछ को, जिसे अपन फिर वो उपयोग में नहीं होती ना, वो जिसे छाछ जो रहती है वो उपयोग में नहीं आती फिर बाद में जब दही निकल जाता है उसमें से, घी निकल जाता है। तो वही बोल रही है वो यहाँ पे कि उस छाछ को उन्होंने छोड़ दिया, जैसे लोक लज्जा को उन्होंने छोड़ दिया। भगत देखी राजी हुई, भगत कोई भगवान के भक्त को देख के वो खुश होती है, और जगत देख के रोई, और जगत में जो लोग माया में डूबे हैं उनको देख के वो रोती है। दासी मीरा लाल गिरधर तारो अब मोई। Shri Mira ji अब कहती है श्री कृष्ण जी से कि हे भगवान अब आप मुझे तार दीजिए, क्योंकि अब उनका कोई भी नहीं है इस जगत में, बस श्री कृष्ण है उनके। तो श्री कृष्ण से क्या कहती है, मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरों ना कोई, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई। उनके सिर पे मोर मुकुट है और वो Shri Mira ji के पति है। तो उन्होंने यहाँ पे माधुर्य भाव से श्री कृष्ण की भक्ति करी, माधुर्य मतलब पति के भाव से, और लोक लाजा सब छोड़ दी उन्होंने, संतों के बीच में बैठ के सत्संग करने लगी वो। पग घुंघरू, अब पद दो देखते हैं। पग घुंघरू बांधी मीरा नाची, मैं तो <clears throat> मेरे, मैं तो मेरे नारायण सुम आप ही हो गई साची। वो क्या बोल रही है कि पग घुंघरू बांध के, घुंघरुओं को अपने चरणों में बांध के Shri Mira ji नृत्य कर रही है किनके लिए, श्री नारायण भगवान के लिए। लोग कहे मीरा भई बावरी, न्यात कहे कुल नासी। तो जो लोग रहते हैं ना, लोग क्या बोल रहे हैं उनसे कि जो मीरा जी है वो पागल हो गई, बावरी मतलब पागल हो गई। <clears throat> न्यात मतलब जो उनके परिवार के लोग हैं ना, उनसे कहते हैं कि कुल नासी मतलब वो कुल को कलंकित कर रही है उनके, क्योंकि वो कुल की मर्यादाओं का ध्यान नहीं रख रही है उनके हिसाब से। विष का प्याला राणा भेजिया, जो विष का प्याला है ना, राणा जी ने विष का प्याला मीरा जी के लिए भेजा था, तो उसको उन्होंने पहले श्री कृष्ण भगवान को भोग लगाया और भगवान को भोग लगाने के बाद धारण कर लिया, मतलब उसको पी लिया, फिर भी उनको कुछ भी नहीं हुआ, क्योंकि उन्होंने श्री कृष्ण को पहले ही भोग लगा दिया, जिससे वो मधुर प्रसाद हो गई उनके लिए वो। तो पीवत मीरा हासी, उसको पी के श्री मीरा माता हंस रही हैं। मीरा के प्रभु गिरधर नागर सहज मिले अविनाशी, तो मीरा जी के जो प्रभु है ना, वो गिरधर नागर है और सहज मिले अविनाशी, सहज मतलब सरलता से मिले अविनाशी, अविनाशी जो जिसका कभी अंत ना हो। अब ये कुछ क्वेश्चन आंसर है, इसका पहला देखते हैं। मीरा कृष्ण की उपासना किस रूप में? पति के रूप में, जिसको माधुर्य कहते हैं, वो रूप कैसा है? वो पति का स्वरूप है, माधुर्य रूप है, ठीक है। असुवन जल सींची, अभी आप भाव स्पष्ट आदि कर लेना। लोग मीरा को बावरी क्यों कहते हैं? क्योंकि उन्होंने जो कुल की मर्यादा है वो सब छोड़ दी थी। मीरा जगत को देखकर रोती क्यों है? क्योंकि लोगों माया में डूबे हुए हैं, उन्हें कृष्ण की भक्ति के बारे में कुछ भी नहीं पता है। श्री कृष्ण भगवान की भक्ति, श्री राधा जी की भक्ति के बारे में उन्हें कुछ भी नहीं पता है, इसलिए उन्हें सांसारिक लोगों को देख के रोना आता है। और ये कुछ शब्द छवि, जिसको शब्दार्थ बोलते हैं, शब्दार्थ है, इनको भी पढ़ लेना। तो यहाँ पे आके आपका ये चैप्टर कंप्लीट होता है, ठीक है। और जो ये मीरा जी का पद है, ये बहुत सुंदर पद है, इसको आप और पढ़िएगा। Thank you for watching the video, subscribe the channel and like the video.